हेलो चिल्ड्रन, आज मैं आपको the king cobra and the ants की स्टोरी सुनाने जा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। एक किंग कोबरा होता है और वो जंगल में रहता होता है। वो जो किंग कोबरा होता है, वो जंगल में चिड़ियों के अंडों, चूहा और छिपकली और मेढक और बहुत सारे छोटे जानवरों को वो खा जाता है। वो हर रोज़ इन छोटे छोटे जानवरों को खाता रहता है, जिससे कि वो कुछ ही समय में बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है और वो बहुत आलसी भी हो जाता है। अब वो इतना मोटा हो जाता है तो वो सोचता है कि मैं इस जंगल का राजा हो गया हूँ, क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा मोटा हूँ और मेरा साइज़ सबसे ज़्यादा बड़ा है। तो मुझे अब बड़े से घर में रहना चाहिए, जो कि मेरे स्टेटस के अकॉर्डिंग अच्छा लगे। अब किंग कोबरा क्या करता है, वो जंगल में जाता है दूर तो उसे एक बड़ा सा पेड़ मिलता है और उस पेड़ के पास एक आंट हिल होती है। अब किंग कोबरा सोचता है, इस बड़े से पेड़ को मैं अपना घर बनाऊँगा। लेकिन जो आंट हिल होती है, वो किंग कोबरा को पसंद नहीं होता है। तो किंग कोबरा उस आंट हिल के पास जाता है और उन वहाँ पे जो चींटियाँ होती हैं, उनसे कहता है कि तुम सब यहाँ से चली जाओ, क्योंकि मुझे कोई भी बाधा पसंद नहीं है कि तुम यहाँ रुको और मुझे डिस्टर्ब हो, तुम यहाँ से चली जाओ। और मैं तो जंगल का राजा हूँ, क्योंकि मेरे पास सबसे ज़्यादा ताकतवर, ताकत है और मैं सबसे ज़्यादा बड़ा बड़ा जानवर हूँ। अब वो जो चींटियाँ होती हैं, वो वहाँ से नहीं जाती हैं, लेकिन जंगल के जितने भी छोटे जानवर होते हैं, वो किंग कोबरा से बहुत डरते हैं, लेकिन वो चींटियाँ बिल्कुल नहीं डरती हैं और वो वहीं रहती रहती हैं। अब किंग कोबरा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अब किंग कोबरा क्या करता है, अपनी पूंछ से चींटियों को मारता है। तो जो चींटियाँ होती हैं, कुछ ही समय के बाद उस आंट हिल से हजारों चींटियाँ निकलती हैं और किंग कोबरा को डंक मारने लगती हैं। अब किंग कोबरा बहुत चिल्लाने लगता है, बहुत ज़्यादा चिल्लाता है और वो वहीं लोटने लगता है क्योंकि उसे बहुत दर्द हो रहा था। अब चींटियाँ उसको डंक मारती रहती मारती रहती हैं। किंग कोबरा चिल्लाता रहता है, चिल्लाता रहता है और फिर कुछ समय के बाद किंग कोबरा चिल्लाते चिल्लाते मर जाता है।
तो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि जो बहुत ज़्यादा अपनी ताकत का घमंड दिखाता है, उसका विनाश ज़रूर हो जाता है। Thank you.